Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम Class 9th की हिंदी विषय की worksheet करने जा रहे हैं। ये आपकी हिंदी worksheet थर्टी फोर्टी सिक्स है, यानी कि छियालीस, और इसकी जो डेट है वो है एक November 2021। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अपने टीचर का नाम लिखना है जो आपको हिंदी पढ़ाते हैं। ठीक है, तो बच्चों आज हम आपकी एक रिवीजन worksheet करने जा रहे हैं। ये पुनरावृत्ति worksheet है, आपने पहले भी पढ़ी हुई है। आज हम प्रेमचंद्र जी के द्वारा लिखी गई आपकी जो कहानी की, आपकी जो पुस्तक है उसका पहला पार्ट पढ़ रहे हैं, दो बैलों की कथा। ठीक है, तो बैलों का नाम क्या होता है? झूरी और मोती, सॉरी हीरा और मोती। झूरी उनके मालिक का नाम होता है। ठीक है, झूरी काची के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती। दोनों पछाई जाति के थे, दिखने में सुंदर, काम में चौकस, डील में ऊंचे, मतलब काफी लंबे चौड़े हट्टे कट्टे थे। बहुत साथ साथ रहते रहते दोनों में भाईचारा हो गया था, मतलब बहुत प्यार करते थे दोनों बैल एक दूसरे से। दोनों आमने सामने या एक साथ बैठे हुए एक दूसरे से मूक भाषा में विचार विनिमय करते थे, मतलब वो अपनी ही कोड लैंग्वेज में बात करते थे। ठीक है, एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाते थे हम नहीं कह सकते। अवश्य ही उनमें कोई ऐसी शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य भी वंचित है। मतलब वो दोनों इतने अच्छे थे, दोनों में इतने अच्छा अंडरस्टैंडिंग लेवल था, समझ इतनी अच्छी थी कि वो एक दूसरे को, एक दूसरे के बिना बोले इतना अच्छे से समझ जाते थे सामने वाले को, अपने दोस्त को इतने अच्छे से समझते थे दोनों एक दूसरे को। ठीक है, तो मनुष्य बोलता है ना कि हम जीवों में सबसे श्रेष्ठ हैं, हमसे अच्छा कोई जीव नहीं है। तो प्रेमचंद्र बोलते हैं कि ये चीज़ सोचने वाली है जब आप इन दोनों बैलों को देख लेंगे। ठीक है, मनुष्य श्रेष्ठता का दावा करता है, लेकिन अगर इन दोनों बैलों को देखेगा तो वो दावा करना छोड़ देगा, क्योंकि इन दोनों में इतनी अच्छी समझ है। दोनों एक दूसरे को चाट कर, सूंघ कर अपना प्रेम प्रकट करते थे। कभी-कभी दोनों सींगों को भी मिला लिया करते थे, विग्रह के नाते से नहीं, केवल विनोद के भाव से। अब देखो, आपने देखा होगा दो बैल सींग लड़ाते हैं, लड़ते लड़ रहे होते हैं, तो हीरा और मोती वो दोनों भी सींग मिला लिया करते थे, लेकिन लड़ने के नाते से नहीं, बल्कि वो लोग तो ऐसा प्यार में करते थे। ठीक है, आत्मीयता के भाव से दोनों दोस्तों में घनिष्ठता होते ही ढोल धप्पा होने लगा, मतलब काफी अच्छी दोस्ती थी दोनों में। इन शॉर्ट ये ये कहना चाह रहा है पैराग्राफ। ठीक है, तो पढ़ते हैं अब क्वेश्चन आंसर। प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है? तो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखी गई दो बैलों की कहानी से या दो बैलों की कथा से ये गद्यांश लिया गया है। प्रस्तुत गद्यांश के लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, दोनों बैल दिखने में कैसे थे? हीरा और मोती पछाई जाति के बैल थे, दिखने में चौकस और सुडोल तथा सुंदर थे। ठीक है, और डील में ऊंचे थे। ओके, दोनों बैल अपने प्रेम को कैसे जताते थे? चाट कर और सूंघ कर, देख कर, रोकर या खाना देकर। दोनों बैल चाट कर और सूंघ कर अपना प्यार जो है वो दर्शाया करते थे। ठीक है, दोनों के स्वभाव की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो दोनों के मन में एक दूसरे के प्रति अगाध प्रेम था, मतलब बहुत प्रेम था, प्रेम का भाव था, ये भाव है। ठीक है, दोनों में ऐसी गुप्त शक्तियाँ थी कि वे एक दूसरे से मूक भाषा में विचार विनिमय किया करते थे मतलब वही अपनी साइन लैंग्वेज में या कोड लैंग्वेज में बातें किया करते थे। दोनों बैल एक दूसरे को चाट कर, सूंघ कर या सींग मारकर अपना प्रेम जो है वो दर्शाया करते थे या जताते थे, ठीक है? अगला प्रश्न है, अवश्य ही इन, उनमें कोई ऐसी शक्ति थी जिसमें श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है? इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। तो इस पंक्ति के माध्यम से प्रेमचंद्र जी का तात्पर्य यह है कि दोनों बैलों के मन में आपसी प्रेम व अटूट समझ का भाव था मतलब बहुत प्यार करते थे दोनों एक दूसरे से और बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी उन दोनों के बीच में। वह बिना कुछ बोले एक दूसरे के भाव और विचार ऐसे समझ लेते थे, दोनों में इतनी गहरी दोस्ती व प्रेम तथा निष्ठा थी कि श्रेष्ठ मनुष्य तक में ऐसा प्रेम देखने को नहीं मिलता है। आपने देखा होगा आजकल इंसान एक दूसरे को देखकर चिढ़ते हैं, लड़ाई लड़ते हैं बहुत ज़्यादा, पर हीरा मोती में ऐसा नहीं था। वो लोग एक दूसरे का, एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, चिढ़ते तो बिल्कुल भी नहीं थे, हमेशा एक दूसरे की सहायता करने के लिए तैयार रहते थे, ठीक है। जानवर बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे जानवर होते हैं, तो उनसे प्यार करना सीखो, ठीक है। तो बस ये आपकी worksheet इतनी थी। अगर Video अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, Video को LIKE कीजिए और कमेंट करके मुझे भी बताना कि कैसी लगी Video. साथ ही साथ अगर कोई सजेशन है तो आप वो भी मुझे दे सकते हैं, ठीक है। और अगर चैनल पर नहीं है तो SUBSCRIBE करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट Video में नेक्स्ट worksheet के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.